चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन दबाकर ऑल को क्लिक करिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम बनाएंगे pohe ka chivda, या जिसे namkeen भी कह सकते हैं, जो किसी भी समय चाय के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। ये बहुत ही हल्का फुल्का व खाने में क्रिस्पी लगता है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है और घर का बना namkeen तो सेहत के लिए हार्मफुल भी नहीं होता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए हमने आधा किलो पतला वाला पोहा लिया है, बिल्कुल पतला है ये, इससे चूड़ा अच्छा बनता है, और उससे कम मुरमुरा लिया है। और इसमें जो जो सामान चाहिए वो देख लेते हैं। ये मक्के का पोहा है, कॉर्नफ्लेक्स भी बोलते हैं, तलने वाला, फल्ली दाने, साबूदाने बड़े वाले, ये तलने वाले आते हैं अलग से। ये दालिया है, चने की दाल भुनी हुई फुटाने वाली दाल, दालिया। नमक, हल्दी, नीम पत्ती, हरी मिर्च कटी, आमचूर पाउडर, शक्कर और तड़का लगाने के लिए हींग, खसखस लिया है, ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें नहीं तो नहीं डालें, सौंफ और राई के दाने और तेल तलने के लिए। हम कढ़ाई में तेल गर्म कर लेते हैं। हमने ये सारे आइटम चूड़ा, मुरमुरा, फल्ली दाना और साबूदाना, इसको हमने धूप में अच्छे से 2-3 घंटे के लिए सुखा लिया था। अगर धूप नहीं है तो फिर इसको कढ़ाई में रोस्ट करना पड़ेगा। धूप में दिखा लेते हैं तो अच्छे से कुरकुरापन पहले से ही आ जाता है। अब ये सामान को हम सब तलेंगे। हमने कढ़ाई को खूब अच्छे से गर्म कर लिया है। हमको इसमें साबूदाना सबसे पहले तलना है क्योंकि वो ज़्यादा तेल में डालने से अच्छे फूलेंगे। साबूदाने डाल देंगे। ये अच्छे से फूल रहे हैं। ये देखिए अच्छे से फूल गए हैं, तल गए। इनको अब निकाल लेंगे। हम जितना डालना चाहे उतना डाल लेंगे। साबूदाना तल कर निकाल लिया है। अब मक्के का पोहा तल लेंगे। साबूदाना डालना ऑप्शनल है, अगर पसंद होगा तो डालेंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे। ये देखिए अच्छे फूल गए ये, इनको निकाल लेंगे।
मक्के के पोहा तल गया है, अब फल्ली दाना तलेंगे। इनको धीमे में तल लेंगे जिससे ये जलेंगे नहीं। फल्ली दाने भी अच्छे सिक गए हैं, इनको निकाल लेते हैं। अब दालिया बचे हैं, उसको भी तल लेंगे। इसको भी ज़्यादा तेज़ में नहीं तलेंगे, इसको भी थोड़ा हिलाते रहेंगे, नहीं तो नीचे के ज़्यादा खड़े हो जाएंगे और ऊपर के नहीं सिक पाएंगे। 2-3 मिनट में ही ये सिक जाएंगे, फिर इनको निकाल लेंगे। इसको भी निकाल लिया है हमने। ये सारा तल के ऐसे रख लिया है। अब तड़का बनाएंगे। जिस तेल में हम तल रहे थे उसी में ही बना लेंगे। तेल ज़्यादा होगा तो थोड़ा सा कम कर देंगे। 2 बड़े चम्मच तेल लग जाएगा। इसमें हींग डालेंगे, राई के दाने डालेंगे, सरसों के, खसखस और सौंफ भी डाल देंगे। हमने राई आधी चम्मच डाला है, खसखस आधी चम्मच और सौंफ भी आधी छोटी चम्मच, हींग 2 चुटकी, मिर्ची डाल रहे हैं, 4-5 डाला है, अपनी टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। नीम पत्ती डालेंगे। इसको 1 मिनट तक बस चलाएंगे। इसमें हल्दी डालेंगे, आधी छोटी चम्मच ही डालेंगे। अब चूड़ा डाल देंगे। चूड़ा डाल रहे हैं, इसको मिक्स करेंगे।
इसमें मुरमुरा भी डाल देंगे, नमक डाल लेंगे 2 चम्मच। इसको अच्छे से मिलाते हुए चलाएंगे। इसको 5 से 7 मिनट लगेगा क्योंकि हमने इसको पहले से ही धूप में दिखा लिया था या इसको रोस्ट किया रहेगा, तो 7 मिनट में लगभग हो जाएगा। फ्लेम मीडियम रखेंगे। इसमें आधी चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच शक्कर डालेंगे। हमने अभी इसको 3 से 4 मिनट तक भूना है। इसमें जो हम लोगों ने ये तल के रखा था इसको डाल देंगे। अब इसको मिक्स कर लेंगे। फल्ली चूड़ा जो भी अपने को कम या ज़्यादा करना है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। हमने उस समय 5 मिनट किया था इसको, फिर 2-3 मिनट और सामान डालने के बाद फिर से फ्राई किया है। अब ये बनकर रेडी है। शक्कर और अमचूर पाउडर आप ज़्यादा चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इसको एक बाउल में निकाल कर रख लेंगे और ठंडा करके सर्व करेंगे।
ये देखिए हमने इसको बाउल में निकाल लिया है, ये तैयार है। इसके ये साबूदाने भी देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं बिल्कुल। और सब चीज़ धूप में दिखा के करेंगे तो और अच्छा बनेगा।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपीज़ के साथ। Stay healthy, bye bye.